नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं ये बिहार सिविल कोर्ट का ऑफिशियल वेबसाइट है। देखिए दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे आज से कुछ महीना पहले जो बिहार सिविल कोर्ट का आपको फॉर्म आया था, पियून, क्लर्क, स्टेनोग्राफर और आपको कोर्ट रीडर के लिए, इन तमाम पोस्टों का जो एग्ज़ाम है सो कब होगा, एग्ज़ाम डेट के ऊपर में क्या अपडेट आ रहा है, इन बातों को इस वीडियो में जानेंगे। लेकिन उससे पहले मैं आप लोग को बता देना चाहता हूं कि यदि अगर आप लोग मेरे इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे इस चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन पर भी बटन दबा दीजिए ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूँ तो सबसे पहले अपडेट आप लोग को मालूम हो सके। इस चैनल पर बिहार सिविल कोर्ट से रिलेटेड सभी इंपॉर्टेंट वीडियो, नोटिस और जितना भी आपको इम्पोर्टेंट कंटेंट होता है, चाहे कि आपको कंप्यूटर हो, हिंदी हो, इंग्लिश हो, सभी महत्वपूर्ण वीडियो मैं इस चैनल पर डालता हूं। इसीलिए आप जो है इस चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए दोस्तों, बिना किसी देरी के अब हम लोग वीडियो शुरू करते हैं। आप लोग तो जानते ही होंगे कि आज से कुछ महीना पहले बिहार सिविल कोर्ट में स्टेनोग्राफर, कोर्ट रीडर, पियून और क्लर्क का जो है आपका फॉर्म आया था। इसका एग्ज़ाम डेट को लेकर के तभी से जो है अफवाह फैल रहा है कि इसका एग्ज़ाम दिसंबर में होगा, जनवरी में होगा, फरवरी में होगा, लेकिन कभी भी इसका ऑफिशियल एग्ज़ाम डेट घोषित हुआ नहीं। देखिए दोस्तों, आप लोग एक बात और भी जानते होंगे कि बिहार सीजीएल का जो एग्ज़ाम आपको तेईस दिसंबर और आपको चौबीस दिसंबर को हुआ था, उसमें से तेईस दिसंबर के फर्स्ट शिफ्ट का जो एग्ज़ाम कैंसिल कर दिया गया था पेपर लीक की वजह से। उसी को लेकर के आपको बिहार सिविल कोर्ट का एग्ज़ाम रोका हुआ था, क्योंकि पहले बिहार सीजीएल का जो एग्ज़ाम कैंसिल हुआ था उसका री एग्ज़ाम कर लेता, उसके बाद ही बिहार सिविल कोर्ट का जो एग्ज़ाम है उस कंडक्ट कराता। तो हालांकि पाँच मार्च को जो है दोस्तों वो बिहार सीजीएल का जो एग्ज़ाम है सो कंडक्ट करा लिया गया है। तो अब जो है सो बिहार सिविल कोर्ट का एग्ज़ाम होना है। तीस अप्रैल के बाद जो है सो बिहार का एग्ज़ाम फिर से स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि इसका शेड्यूल पहले से ही तैयार था। तो आप लोग ये मान के चलिए कि बिहार सिविल कोर्ट का जो एग्ज़ाम है वो आपको इसी मार्च और अप्रैल में होना है। होली ख़त्म होते ही पंद्रह मार्च, मिड मार्च के बाद ही आपको नोटिस जारी कर दिया जाएगा कि बिहार सिविल कोर्ट का एग्ज़ाम कब से है और इसके कुछ दिन बाद जो है सो admit card जारी कर दिया जाएगा। हंड्रेड परसेंट आप लोग का जो है सो मिड मार्च मिड अप्रैल के बीच में बिहार सिविल कोर्ट का एग्ज़ाम जो है सो कंडक्ट करा लिया जाएगा। आप लोग के पास समय बहुत ही कम है, इसीलिए आप लोग अभी से तैयारी कीजिए, जी जान लगा के तैयारी कीजिए। अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, नहीं अच्छा लगा है तो डिसलाइक कीजिए। हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।